नमस्कार, आप देख रहे हैं Mahua Khabar, मैं हूं आपके साथ काजल ठाकुर। अपने जीवन में सब लोग अपनी मर्जी से जीते हैं, अपनी मर्जी से ही तय करते हैं कि उन्हें क्या करना है, खुद ही तय करते हैं कि भविष्य में क्या करना चाहते हैं। लेकिन क्या कोई अपनी ही मौत को चुन सकता है? ये मत समझिए कि ये आत्महत्या है। ये आत्महत्या नहीं है, बल्कि खुद व्यक्ति इस त्याग को चुनता है। चलिए शुरुआत करते हैं, क्योंकि जाने माने Jainmuni Acharya Vidyasagar maharaj ने छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले के डोंगरगढ़ स्थित चंद्रगिरि तीर्थ में सल्लेखना करके देह त्याग दी। चंद्रगिरि तीर्थ की ओर से जारी एक बयान के अनुसार सल्लेखना जैन धर्म में एक प्रथा है जिसमें देह त्यागने के लिए स्वेच्छा से अन्न जल का त्याग किया जाता है। छत्तीसगढ़ सरकार ने रविवार को आधे दिन के राजकीय शोक की घोषणा भी इसको लेकर की थी। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के अनुसार जिस तरह की घोषणा की गई थी और मुख्यमंत्री के अलावा भी कई केंद्रीय मंत्रियों और कई राज्यों के प्रतिनिधियों ने acharya vidyasagar के निधन पर दुख व्यक्त किया था। चंद्रगिरि तीर्थ की ओर से बयान जारी जो किया गया उसके अनुसार acharya vidyasagar maharaj ने देर रात दो बजकर पैंतीस मिनट पर चंद्रगिरि तीर्थ में सल्लेखना करके देह त्याग दी। इसमें कहा गया कि महाराज जी डोंगरगढ़ में चंद्रगिरि तीर्थ में छह महीनों से रह रहे थे और पिछले कुछ दिनों से बीमार थे। तीन दिन से वो सल्लेखना का पालन कर रहे थे और उन्होंने अन्न जल का त्याग किया हुआ था। पिछले वर्ष छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पांच नवंबर को डोंगरगढ़ गए थे और उन्होंने acharya vidyasagar maharaj का आशीर्वाद भी लिया था। एक फोटो साझा करते हुए प्रधानमंत्री ने एक्स पर लिखा कि आचार्य श्री एक सौ आठ vidyasagar ji maharaj जी का ब्रह्मलीन होना देश के लिए एक अपूर्णीय क्षति है। लोगों में आध्यात्मिक जागृति के लिए उनके बहुमूल्य प्रयास सदैव स्मरण किए जाएंगे। वो जीवन पर्यंत गरीबी उन्मूलन के साथ-साथ समाज में स्वास्थ्य और शिक्षा को बढ़ावा देने में जुटे रहे। तो अब आपको समझाते हैं क्या होती है समाधि, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कि इसके बारे में जानते होंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि नहीं जानते होंगे। तो चलिए आपको समझाते हैं कि क्या होती है समाधि। जैन धर्म में संत जन शरीर त्यागने के लिए समाधि लेते हैं।
जब किसी मुनि को यह एहसास हो जाता है कि जल्द ही उनका शरीर छूटने वाला है तो वो उसके पहले विधि पूर्वक उपवास और मौन व्रत ले लेते हैं, जिसे समाधि कहा जाता है। समाधि लेने के बाद मुनि ना तो किसी से बात करते हैं और ना ही जल आदि ग्रहण करते हैं। समाधि की अवस्था में ही अपना शरीर छोड़ देते हैं। और अब आपको समझाते हैं कि क्या होता है संथारा, क्योंकि ये भी आपके लिए जानना जरूरी है। दरअसल शरीर त्यागने के लिए जैन धर्म में संथारा परंपरा भी निभाई जाती है। इसे सल्लेखना भी कहा जाता है। इसके अनुसार जब किसी संत को संसार से विरक्ति हो जाए तो वो संथारा के माध्यम से शरीर का त्याग कर सकता है। संथारा कोई स्वस्थ व्यक्ति भी ले सकता है। संथारा को इसे धैर्यपूर्वक अंतिम समय तक जीवन को ससम्मान जीने की कला कहा गया है। जैन धर्म में इसे मनोवैज्ञानिक रूप से मृत्युवरण करने का तरीका माना जाता है। क्या है संथारा का अर्थ? अब आपको संथारा का अर्थ भी समझा देते हैं कि इसका अर्थ क्या है। जैन धर्म में इस परंपरा के अनुसार देह त्यागने को बहुत ही पवित्र माना जाता है। जैन शास्त्रों में इसे समाधि मरण, पंडित मरण भी कहा जाता है। संथारा का अर्थ है जीवन के अंतिम समय में तप विशेष की आराधना करना। इसे अपश्चिम मरणांतिक भी कहा गया है। जैन समाज में इसे महोत्सव भी कहा जाता है। संथारा एक पवित्र परंपरा है जिसके माध्यम से मुनि अपने शरीर का त्याग करके समाज को धर्म पथ पर चलने की प्रेरणा देते हैं और यही प्रेरणा आगे भी लोगों को मिलती रहेगी और इसी प्रेरणा के अनुसार लोग आगे आगे भी इसी तरह से चलते रहेंगे। तो ये आने वाले समय में भी लोगों के लिए प्रेरणा है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। धन्यवाद।